आजकल बच्चे PubG से बहुत एडिक्टेड हैं और यह पेरेंट्स के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसके बारे में आप थोड़ा हमें बताइए आज।
वेल PubG मेरे ख्याल से PubG एक game ही नहीं, एक दुनिया है अपने आप में। बच्चे उसी में आ, खेलते हैं।
हाँ जी।
क्रिकेट विकेट तो सब बंद हो गया, टेबल टेनिस जो बचपन में हम खेलते थे उसी में खेलते हैं, उसी में जीतते हैं और उसी में जीते हैं,
हाँ जी।
दिन रात दिन रात। और इसी को आप एडिक्शन कह दो एक तरह से। उसी में उनके अपने गोल्स हैं, अपने अपने गोल्स हैं, मुझे इतने पैसे चाहिए, ये game चाहिए, नहीं, अपने अपनी स्ट्रैटेजीज़ हैं
हम्म हम्म। हाँ जी। हम्म हम्म।
और उन स्ट्रैटेजीज़ को एग्जीक्यूट करने का अपना अपना तरीका है, नहीं हर बच्चे का।
हाँ जी।
तो एक दुनिया ही तो हो गई। और दूसरे एंगल देखो, अगर PubG एक दुनिया है तो दुनिया भी एक PubG है,
अच्छा, ये कैसे?
सेम ही चल रहा है। यहाँ पे भी हर आदमी का अपने गोल है और स्ट्रैटेजीज़ हैं उसको अचीव करने की और मेथड्स हैं उन स्ट्रैटेजीज़ को एग्जीक्यूट करने का।
हम्म हम्म।
तो जैसे वो अपनी दुनिया में जी रहे हैं, यहाँ पे भी हर इंसान अपनी दुनिया में जी रहा है, अपना गोल अपना स्ट्रैटेजी नहीं।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो हर आदमी का अपना अपने एक PubG है और इसी PubG को देखकर उन्होंने PubG बनाया है।
अच्छा, ये तो
<laughs> वरना आइडिया कहाँ से आएगा उनको? तभी इसलिए एडिक्टेड है, क्योंकि वे लाइफ एडिक्ट, लाइफ जो ऑर्डिनरी आदमी है उसके लिए तो लाइफ एडिक्टिव होती है ना, गोल अचीव करना है, ये करना है, वो करना है, it's so exciting.
हाँ जी।
तो यही कंसेप्ट उन्होंने game में ट्रांसलेट कर दिया। वही चैलेंजेस आ रहे हैं, वही गोल्स हैं जो रियल लाइफ की चीज़ें हैं, और फिर रिवॉर्ड भी मिलेगा, पैसे भी मिलेंगे, <laughs> सेम चीज़ है।
हाँ जी। अच्छा, हाँ।
और इसलिए एडिक्टिंग है क्योंकि रियल लाइफ को इमिटेट कर रहे हैं, इमिटेशन है।
बिल्कुल।
तो PubG एक दुनिया है, दुनिया एक PubG है। मैं, मैं तो इस तरह देखता हूँ।
यानी कि आप ये कहना चाहते हैं कि माता पिता भी, जो पेरेंट्स हैं, वो भी PubG खेल रहे हैं।
<laughs> वही PubG खेल रहे हैं, वो भी PubG खेल खेल रहे हैं। और इसीलिए माता पिता कहते हैं कि भाई आप PubG छोड़ो। बच्चा कैसे छोड़े? बच्चे को कोई आइडिया नहीं वो PubG खेल रहे हैं, मगर मगर सबकॉन्शियसली सबकॉन्शियसली बच्चा देख रहा है एग्जैक्टली सेम चीज़ तो चल रही है उनकी लाइफ में,
हाँ जी। अच्छा।
और इसलिए नहीं छोड़ पाते।
अच्छा, इसलिए आप कहना चाहते हैं कि बच्चा, क्योंकि बच्चे के संस्कार में आ चुका है कि जीवन ऐसे जीना है और इसीलिए वो वैसा जीवन नहीं, उससे बाहर नहीं निकल पाता क्योंकि उसके सामने कोई आइडियल नहीं है।
हाँ, उसको उसके पास आइडियल, गलत आइडियल्स है ना।
गलत आइडियल।
देखो मम्मी का अपना गोल है, पापा का अपना गोल है, आजकल मम्मी का भी अपना गोल है, है नहीं?
हाँ जी।
<laughs> वो भी काम कर रही है, पापा का अपना गोल है, उसकी अपनी स्ट्रैटेजी है उसकी, तो मेरा भी एक गोल है यहाँ पर। उनको पैसे मिल रहे हैं, उसको पैसे मिल रहे हैं, मुझे भी पैसे मिल रहे हैं, मैं भी तो कमा रहा हूँ,
ये तो बिल्कुल ही एक नया दृष्टिकोण दिया आपने।
और क्या। और ये दृष्टिकोण नया नहीं है, ये दृष्टिकोण पाँच हज़ार साल पुराना है,
हाँ जी। अच्छा।
क्योंकि पाँच हज़ार साल पहले एक फिलोसोफर था, फिलोसोफर कह लो, सोफिस्ट कह लो, उसका नाम था चारवाक।
हम्म हम्म। हाँ जी।
तो चारवाक एक फिलोसोफर था, नास्तिक फिलोसोफर, और उसकी फिलोसफी सिंपल टर्म्स में है, यावत जीवेत सुखम जीवेत, जब तक जियो सुखी जियो।
हम्म हम्म। हम्म
ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, सुखी जीने के लिए अगर लोन लेना है लोन ले लो, जो आजकल चल रहा है <laughs> बाय the वे।
हम्म अच्छा। हाँ अच्छा हाँ जी।
और लोन लेके घृतम पीबेत, अब उस टाइम घी घी का घी घी एक सिंबलाइजेशन था, ऐश करो,
हम्म हम्म
पैसे खाओ उड़ाओ। क्यों? भस्मीभूतस्य देहस्य, ये सब खत्म हो जाएगा। किसने देखा अगला जीवन पिछला जीवन, किम किम पुनरागतम कथा, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, इसलिए मैक्सिमम एंजॉय करो।
हम्म, हाँ जी। अच्छा।
उसी फिल, वही फिलोसफी तो है आज, उसी फिलोसफी पे ये बेस्ड है। जो जो दुनिया एक PubG बनी पड़ी है या PubG एक दुनिया बना पड़ा है, अंदर आप ध्यान के देखोगे यही फिलोसफी है, एंजॉय करो बस, किसी तरह अपने गोल्स अचीव करो और एंजॉयमेंट करो।
हम्म हम्म,
Means end justify the means, है नहीं, सही चल रहा है।
हाँ जी। बिल्कुल।
तो तो ये चारवाक फिलो और श्रीमद् भागवतम का एक श्लोक है जिसमें चारवाक फिलोसफी को एक्सप्लेन किया है बहुत अच्छी तरह।
अच्छा।
यस, सेवेंथ कैंटो में प्रभुपाद बहुत कोट करते थे, व्यासदेव ने कोट किया है।
हम्म
आ, उस वो श्लोक है आ, हाँ, आ, तो वो श्लोक प्रहलाद महाराज ने बोला है, मतिर्न कृष्णे परत सतो वा मिथो अभिपत्येत गृहव्रतानाम अदांत गोभिर्विशताम तमिश्रम पुनः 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 चर्वित चर्वणानाम।
हम्म
अब ये वैसे तो आ, सिंपल लगता है सुनने में, मगर एक्चुअली व्यासदेव ने पूरी चारवाक फिलोसफी और चारवाक टर्म का मतलब यहाँ पे रख दिया
अच्छा।
है। तो चारवाक का मतलब क्या है, अगर आप देखेंगे ना चारवाक का मतलब क्या है, मतलब मैं चारवाक की फिलोसफी इसलिए बता रहा हूँ, उससे आपको एग्जैक्टली पता लग जाएगा PubG है क्या और दुनिया जो PubG बनी पड़ी है वो क्या है।
हम्म हम्म।
तो चारवाक पुनः पुनः चर्विता चर्वटा नाम, तो चारवाक वर्ड आता है चरवन से, च्यू चबाना, च्यू।
अच्छा। चबाना हाँ जी। हाँ जी।
तो भागवत कह रही है चर, पुनः पुनः चर्विता चर्वणा नाम, ये जो दुनिया है जो ये PubG बनी पड़ी है, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बार बार चबाए हुए को बार बार चबाए जा रहे हैं,
बिल्कुल ठीक।
वो ही करते जा रहे हैं इस आशा में कि कभी तो सुख मिल जाएगा।
हम्म हम्म
वही है, वही यहाँ पे अब एडल्ट कर रहा है, काम करते रहो, पैसे मिलते रहे, और और सुख मिले, और सुख मिले, और सुख मिले, और सुख मिले, सुख तो मिलता नहीं, फ्रस्ट्रेशन होती है, कभी कभी फेल भी होते हैं, फिर इस आशा में दोबारा सक्सेस हो जाएंगे, दोबारा सक्सेस, चलते रहते हैं नहीं।
हम्म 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 हम्म
और आ, और आ, बच्चा भी यही कर रहा है,
हम्म।
पैसे मिल रहे हैं, अभी सुख मिलेगा सुख मिलेगा, नहीं मिला तो और खेलेगा, टारगेट पूरा नहीं हो तो खेलता रहेगा, है नहीं, इस आशा में कि वो एक बार टॉप पे आ जाए, सक्सेस हो जाए, जो भी हो जाए, है नहीं।
मतलब बच्चा भी वही माता पिता की तरह पैसे कमाना चाहता है।
वो ही सेम, वो देख रहे हैं वो कमा रहा है, मैं कमा रहा हूँ,
हम्म हम्म हम्म।
मैंने अभी से कमाना शुरू कर दिया। <laughs> तो ये फिलॉसफी है चार बाग की। और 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 मज़े की बात, मतिर न कृष्ण परता सतोवा, जो इस फिलॉसफी पे चलता है,
हाँ जी।
व्यासदेव कह रहे हैं मतिर न कृष्ण परता सतोवा, वो उसको खुद से या कोई और समझा नहीं सकता कि ये गलत है। इतनी एडिक्टिव है, एडिक्टिव है, उसी में फंस जाएगा, उसी लूप के अंदर नहीं निकल सकता।
तो प्रश्न यही अब यहाँ उठता है कि इससे निकले कैसे, क्योंकि प्रॉब्लम तो सबको पता है अब।
हाँ, मतिर न कृष्णे परता सतो वा मिथो अभी पद्येत अग्रह व्रतानाम, निकलना बहुत मुश्किल है। हम्म मतिर न कृष्णे परथ सतो वा, चाहे दूसरे एक्सप्लेन कर दें, खुद से तो निकल नहीं सकता, दूसरे एक्सप्लेन कर दें फिर भी नहीं निकलेगा।
हाँ जी।
इसीलिए व्यासदेव की श्रीमद् भागवतम की एडवाइस है कि भगवान से कनेक्ट हो, अपना गोल, अपना गोल डिसाइड करो पहले।
हम्म हम्म।
तो अब पॉइंट ये है कि अब मैं इसमें इसलिए बता रहा हूँ, भगवान का कॉन्सेप्ट लाने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपको अपने बच्चों को PubG से निकालना है तो पहले आपको अपने आप को दुनिया की PubG से निकालना पड़ेगा।
अच्छा।
अगर आप यहाँ सॉल्यूशन ढूंढ लोगे वहाँ पे भी सॉल्यूशन आ जाएगा।
पहले खुद एग्जाम्पल सेट करना पड़ेगा।
पहले आप सही जगह सॉल्यूशन ढूंढो,
अच्छा, जगह सही।
क्योंकि एडल्ट्स को लाइफ को देख के तो PubG बनाया गया है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अगर आप यहाँ सॉल्यूशन ढूंढ लोगे रियल लाइफ में, तो वर्चुअल लाइफ में तो आ ही जाएगा सॉल्यूशन।
हम्म हम्म।
वो तो एक game है, फिर भी game की दुनिया है, ये तो असली दुनिया है इसको PubG बना रखा है। यहाँ पे सॉल्यूशन आ गया तो वहाँ तो आ ही जाएगा।
हाँ जी।
तो यहाँ क्या सॉल्यूशन है? यहाँ सॉल्यूशन है भगवान से जुड़ना। जब तक आप अपना गोल लाइफ का भगवान नहीं बनाओगे, जब तक उनसे जुड़ोगे नहीं, तब तक इन चीज़ों से निकलना इम्पॉसिबल है। एडल्ट्स जो हैं, पेरेंट्स जो हैं, अपने इस लूप से, अपने इस रैट रेस से, सो कॉल्ड जो कहते हैं, अपने goal, money making, selfish life से, है नहीं, इससे निकल नहीं पाएंगे।
हाँ जी।
और अगर पेरेंट्स नहीं निकल सकते तो बच्चा क्या निकलेगा? जब पेरेंट्स को निकलना नहीं आता तो बच्चे का आइडियल तो पेरेंट्स ही है ना,
हम्म हम्म। हाँ जी।
तो वो वो कैसे निकल पाएगा? सिर्फ उसको बोलने से थोड़ा ना होगा तू छोड़ दे। वो वो कहेगा पापा आप तो नहीं, आप तो छोड़ नहीं पा रहे अपने दुनिया PubG वाली, मैं कैसे छोड़ दूँ? आपको सॉल्यूशन भी नहीं पता।
हाँ जी।
तो इसलिए पेरेंट्स अगर devotion करेंगे, स्क्रिप्चर्स पढ़ेंगे, अपना अपना कैरेक्टर इम्प्रूव करेंगे, you see, मतलब ये जो मॉडर्न लाइफ है इसमें कैरेक्टर की तो चर्चा ही नहीं है ना।
हम्म हम्म। हाँ जी। बिल्कुल।
मतलब चारवाक ने, ये चारवाक सिद्धांत है, चारवाक ने ही बोला देखो भाई भगवान कुछ नहीं होते, आत्मा कुछ नहीं होती, यही चल रहा है ना, पिछला अगर लाइफ कुछ नहीं होता, कैरेक्टर वैरेक्टर क्यों बना रहे हो टाइम वेस्ट करने में, मज़े करो, ना पाप है ना पुण्य, सेम फिलोसफी आज।
हम्म हम्म।
तो जब कैरेक्टर फिलोसफी में है ही नहीं तो आदमी कैरेक्टर क्यों बनाएगा?
हम्म हम्म।
आदमी कैरेक्टर के पीछे नहीं भाग रहा आजकल, आदमी भाग रहा है पैसे के पीछे।
हाँ जी।
हम्म तो जो तो तो बच्चे का आइडियल भी क्या है, बच्चे का आइडियल भी कुछ नहीं बन रहा, बच्चा भी क्या सीखेगा उनसे। तो आप कैरेक्टर बनाओ अपना, आप भगवान को पिक्चर में लाओ, devotion करो, devotion से कैरेक्टर बनता है नहीं। अच्छी नॉलेज लो, स्क्रिप्चर्स की नॉलेज, विजडम लो, अच्छी वैल्यूज़ रखो लाइफ में, अच्छे थॉट्स होने चाहिए लाइफ में, है नहीं।
हाँ जी।
तब जाके बच्चा, तब जाके आप अपनी लाइफ को सुधार सकते हो। आप आप इस इस फालतू के मॉडर्न सोसाइटी के एम से एम से PubG वाली दुनिया से बाहर निकलोगे, एक वाइड फिलोसफी होगी, कॉन्सेप्ट होगा, प्योरिटी आएगी, है नहीं, एक संस्कार आएंगे, तब बच्चे में, तब बच्चा जब आपको देखेगा तब PubG छोड़ देगा।
हाँ जी।
क्यों नहीं छोड़ेगा?
तो आ, इसमें हमने देखा है कि कुछ डिवोटी फैमिलीज़ भी होती हैं जिनके उनके बच्चे भी PubG में फंसे हुए हैं। तो यानी कि devotion अपने आप में क्या कंप्लीट नहीं है?
डिवोटी फैमिलीज़ के बच्चे भी PubG में फंसे हुए हैं। आ, वो शायद इसलिए हैं क्योंकि वो डिवोटी फैमिलीज़ सिर्फ मंदिर में डिवोटी है, घर में <laughs> डिवोटी नहीं है।
अच्छा।
हमने प्रैक्टिकली देखा है।
तो इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब है मंदिर प्रोग्राम तो आते हैं, मंदिर में तो सब होता है, कीर्तन वीर्तन, घर में वही नॉर्मल लाइफ चल रही है।
हाँ जी।
पॉइंट घर और मंदिर की बात नहीं है, पॉइंट है कि उनके लाइफ में मंदिर है या नहीं।
हाँ जी। अच्छा।
मैं घर के मंदिर की बात नहीं कर रहा, ना मंदिर के मंदिर की बात कर रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
उनके जीवन में भगवान सेंटर है या नहीं, या अभी भी बस एक्सटर्नली बस आ, कुछ प्रोसीजर चलते जा रहे हैं, रिचुअल चलते जा रहे हैं, उनका सेंटर पे पैसा ही है,
हाँ जी।
है नहीं। तो जब जब एक्चुअली हमारे फाउंडर आचार्य थे भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, तो उनसे पूछा था कि आपका एम क्या पूरे संसार में हर हर टाउन और विलेज में क्या मंदिर बनाना है?
हाँ जी। हम्म हम्म।
क्योंकि प्रिडिक्शन थी पाँच पाँच सौ साल पहले महाप्रभु की, एक सेंट थे, सेंट भगवान के इनकारनेशन, कि हर टाउन और विलेज में मंदिर होगा कृष्ण का। तो उनसे पूछा, रिसेंट अभी आचार्य हैं भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, कि आपका एम ये है वो ड्रीम पूरा करना कि हर टाउन और विलेज में एक भगवान कृष्ण का मंदिर होगा? उन्होंने कहा नहीं।
मेरा एम ये नहीं है, मेरा एम है हर व्यक्ति के हृदय में मंदिर होगा।
हम्म हम्म
तो शायद वो मंदिर आते हैं मगर मंदिर को हृदय में नहीं ला पाया <laughs> अभी अपने लाइफ में नहीं ला पाया, क्योंकि लाइफ चेंज नहीं हुई, प्रोसीजर चल रहे हैं, तो फिर बच्चा क्या चेंज होगा। इसलिए नहीं होते डिवोटी की लाइफ में लोग चेंज।
कई फैमिलीज़ तो हमने देखा है कि बहुत मंगल आरती भी अटेंड करती हैं और घर में शास्त्र भागवतम गीता सुबह शाम पढ़ी जाती है। तो उनके बच्चे भी कई बार देखा गया है कि PubG में फंसे हुए हैं।
हाँ देखा गया है, हाँ कई फैमिलीज बहुत सीरियस होती हैं, घर में भी, घर में भी घर ही मंदिर बना लिया होता है एक तरह से, है नहीं?
तो तो बच्चे में क्या पूर्व जन्म के संस्कार आ गए?
नहीं, मगर इसमें पॉइंट है, घर में वो आरती करते हैं रेगुलर, शाम को कीर्तन करते हैं, भोग लगाते हैं, नहीं प्रॉपर चलता है।
हाँ जी। हाँ जी।
उनके लाइफ के सेंटर में कृष्णा होते हैं, उनका मोटो मनी नहीं है लाइफ का, सेटिस्फाइड होते हैं।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी।
मगर फिर भी हम देखते हैं उनके बच्चे PubG खेल रहे हैं, मगर एक्चुअली मेरा जो एक्सपीरियंस है, ऐसी फैमिलीज़ के बच्चे बहुत कम फंसे होते हैं PubG में, बहुत कम, जिनकी पूरी फैमिली डिवोटी होती है।
अच्छा।
मैंने देखा है, मैं तो पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर रहा हूँ, उनके बच्चे फंसे नहीं होते जनरली, मतलब एट्टी परसेंट तो मैं कह सकता हूँ नहीं होते।
हम्म हम्म
बाकी ट्वेंटी परसेंट जो होते हैं वो इसलिए वो इसलिए होते हैं शायद क्योंकि उनके आ, उनके अपने संस्कार हैं पिछले जन्म के स्ट्रॉन्ग, तो वो शायद फंसे होते हैं।
हम्म
बट ये भी हमने देखा है उसमें फंसे होते हैं मगर उनके आइडियल उनके पेरेंट्स ही होते हैं।
हम्म
और क्योंकि मैं मैं अमेरिका में भी गया था, एक लड़की थी वो PubG में फंसी हुई थी, मगर मैंने उससे बात की, वो कॉलेज में भी चली गई, मगर वो मुझसे कहती मेरे पेरेंट्स आइडियल हैं, मुझे पता है उनका कैरेक्टर बहुत अच्छा है, शुद्ध विचार हैं, ये भक्ति करते हैं।
हम्म
तो कह रही थी मैं फंसी हुई हूँ मगर मैं मैं च, मैं, मैं चाहती नहीं ऐसा करना, अगर मेरे को अपॉर्चुनिटी मिलेगी मैं छोड़ दूँगी।
हम्म हम्म
उसकी विल है अंदर से। और ऐसे बच्चे हमने देखे हैं सारे परिवार में जैसे होते हैं, अल्टीमेटली छोड़ देते हैं। जब कभी ना कभी तो उन गेम्स में डिप्रेशन तो आएगा ही, कभी ना कभी तो वो फेल हो गई, उस टाइम क्लिक होता है उसको, नहीं वो लाइफ अच्छी थी, और टर्न होके वापस आ जाते हैं।
हाँ जी। हम्म तो ऐसे बच्चों का बाहर निकलना बहुत मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ऐसे बच्चे जिनके घर में वातावरण पूरा भक्ति का है वो निकल सकते हैं।
हाँ वो वापस आ जाते हैं, निकल जाते हैं, वो निकल जाते हैं, वो नहीं फंसते।
तो सारे डिस्कशन का अगर मैं सार आ, आपको आ, मतलब मैं आ, जो आपसे समझा है तो यही है कि कि सबसे पहले तो माता पिता को अपने PubG की दुनिया से बाहर निकलना पड़ेगा, बच्चों के सामने एक एग्जाम्पल सेटअप करना पड़ेगा कि और जिससे बच्चे उसको अपने आ, संस्कार में उतार सकें, अपने चरित्र में उतार सकें। हालांकि अगर बच्चा फंसा भी हुआ है तो एक ना एक दिन जब वो अगर कभी PubG में वो आ, फेल होता है या
नहीं पॉइंट ये है ना, पॉइंट ये है कि बच्चे को पता लगे बच्चे की गोल सेटिंग सही हो, क्योंकि अभी बच्चे के साथ क्या हो रहा है, कह रहे पापा गोल पैसे, मेरा पैसे, मेरा गोल पैसे है नहीं, पापा अपना गोल पूरे के लिए मेहनत कर रहे हैं, मैं कर रहा हूँ गोल पूरे मेहनत कर रहा हूँ, पापा स्ट्रैटेजी बना रहे हैं गोल पूरे के लिए, मैं भी बना रहा हूँ, तो फ़र्क क्या है?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
पॉइंट यहाँ पर ये आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अगर पेरेंट्स अपना गोल ही चेंज करेंगे तो बच्चे को समझ आएगा ना, मेरा गोल अलग है, उनका गोल अलग है,
बिल्कुल।
तब तो उसको मोटिवेशन मिलेगी लाइफ को चेंज करने की।
हाँ जी।
अभी वो बोल रहे हैं तो क्या क्यों चेंज करे, वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा ना उस पोजीशन को।
हम्म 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 हम्म,
अब पापा पापा को एंजॉय कर रहे हैं शराब पीने में, मैं एंजॉय कर रहा हूँ game खेलने में।
बिल्कुल।
अगर पापा का गोल, पेरेंट्स का गोल भगवान है, उन, उन वो एंजॉय नहीं कर रहे, वो सर्व कर रहे हैं, तो कॉन्ट्रास्ट हो गया ना बिल्कुल, तब वो चेंज हो सकता है, मैं कहना चाहता हूँ।
बिल्कुल। अपने आचरण से वो प्रचार करें।
हाँ, आचरण, आचार से, विचार से, और कर्मणा मनसा वाचा, अपने आचरण से, विचार से और अपने शब्दों से, क्योंकि यद यद आचरति श्रेष्ठ तत्तदेव तरो जना, जो श्रेष्ठ करेंगे वो ही उनके नीचे वाले करेंगे।
शब्दों से।
ये सनातन प्रिंसिपल है, जो ऊपर वाले करेगा वो नीचे वाला करेगा।
हम्म बिल्कुल।
तो अगर नीचे वाला कुछ कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट ऊपर वाला वही कर रहा है।
हाँ जी।
ये उल्टा भी है, और हमने देखा भी है जी, कोई भी इंस्टीट्यूशन चले जाइए, कोई भी स्पिरिचुअल इंस्टीट्यूशन या कोई भी आप स्कूल में टीचर्स को देख लीजिए, जैसा टीचर होता है वैसे ही बच्चे बन जाते हैं, नहीं जैसी आप बॉस होता है वैसे ही आ, सारे वो वैसे बिहेव करने लगते हैं, जैसा गुरु होता है ऐसे चेले बन जाते हैं, वो होता है सबकॉन्शियसली।
हम्म हम्म हम्म, हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ हाँ जी।
अब यहाँ पर उसने PubG दुनिया बना रखी है, इसने दुनिया PubG बना रखी है, तो कैसे चेंज होगा? <laughs> वो ही नहीं, आप बोलते रहो, कोई सॉल्यूशन ही नहीं।
हम्म हम्म।
So you have to change your life, you have to change your wisdom, your thoughts, your character, तब जाके वो कुछ हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा। That's all idea.
Thank you very much.
Okay, Hare.
Hare Krishna.